जय श्री कृष्णा दोस्तों, आपका स्वागत है। साल 2023 में सावन के महीने में 18 जुलाई 2023 से अधिक मास लग रहा है। अधिक मास हर साल तीन साल में एक बार आता है। इसके अनुसार सावन मास शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी तिथि को अधिक मास में पद्मिनी एकादशी कहा जाता है। हर तीन साल में एक बार आने की वजह से हिंदू धर्म में इसका विशेष महत्व होता है। साल में पड़ने वाली चौबीस एकादशियों में से यह अधिक मास में पड़ने वाली विशेष पद्मिनी एकादशी भगवान विष्णु को समर्पित होती है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार पद्मिनी एकादशी भगवान विष्णु को बहुत प्रिय होती है, इसलिए एकादशी पर सभी भक्तों को पूरी श्रद्धा और आस्था के साथ में व्रत करना चाहिए। पद्मिनी एकादशी को पुरुषोत्तम एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस व्रत को करने से व्यक्ति को सुख, समृद्धि, धन, वैभव प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार वैसे तो हर साल 24 एकादशियां पड़ती हैं, लेकिन अधिक मास में दो एकादशियों की संख्या बढ़ जाती है, इसलिए यह 26 एकादशियां हो जाती हैं। इस साल आने वाली पद्मिनी एकादशी का जो भी व्यक्ति व्रत करेगा उससे भगवान विष्णु प्रसन्न होंगे और मनवांछित फल प्राप्त करेंगे। तो आइए जानते हैं कि साल 2023 में किस तिथि को होगा पद्मिनी एकादशी का व्रत, पद्मिनी एकादशी की व्रत कथा क्या है, पद्मिनी एकादशी शुभ मुहूर्त और पारण का समय, पद्मिनी एकादशी व्रत विधि और व्रत का महत्व क्या है। साथ ही आपको जानने को मिलेगी पद्मिनी एकादशी की व्रत कथा, इस दिन क्या करना चाहिए क्या नहीं, और इसके साथ ही आप जानेंगे एक महत्वपूर्ण बात, वो 10 उपाय जो कि आप पद्मिनी एकादशी के दिन कर सकते हैं। अगर आप इनमें से कोई भी एक उपाय करेंगे तो आपका घर सुख, समृद्धि और वैभव से भरा रहेगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि पद्मिनी एकादशी की तिथि और समय क्या है। पद्मिनी एकादशी दिन शनिवार 29 जुलाई 2023 को है। पद्मिनी एकादशी की तिथि की जो शुरुआत है वो शुक्रवार 28 जुलाई 2023 को दोपहर दो बजकर के इक्यावन मिनट पर शुरू होगी और 29 जुलाई को दोपहर एक बजकर पाँच मिनट पर समाप्त होगी। पद्मिनी एकादशी का शुभ मुहूर्त और व्रत का पारण समय इस प्रकार है। पद्मिनी एकादशी के दिन 29 जुलाई को सुबह 4 बजे से लेकर के इसके बाद से दोपहर के 11 बजे तक आप पूजा कर सकते हैं। इस व्रत का 30 जुलाई 2023 को पाँच बजकर चालीस मिनट व अट्ठावन सेकंड से लेकर के आठ बजकर तेईस मिनट व तीस सेकंड तक व्रत के पारण का समय रहेगा। ये कुल समय अवधि 2 घंटे बयालीस मिनट की रहेगी। इस दौरान आपको अपना व्रत खोल लेना चाहिए। पद्मिनी एकादशी की पूजा विधि जान लेते हैं। पद्मिनी एकादशी पूजा के लिए आपको सुबह सुबह जल्दी उठना पड़ता है। सुबह सूर्योदय से पहले उठ करके नहा धो करके शुद्ध हो जाएं और स्वच्छ वस्त्र धारण करें। आप चाहे तो पीले या फिर सफ़ेद रंग के वस्त्र पहन सकते हैं, क्योंकि ज्योतिष के अनुसार ये रंग बहुत शुभ होता है और ये रंग जो है विष्णु जी का प्रिय रंग होता है। अब सूर्य देव को जल अर्पित करें और जल अर्पित करने के पश्चात अपने सीधे हाथ से थोड़ा सा जल लेकर के संकल्प मंत्र बोल करके संकल्प अपने व्रत करने का संकल्प लें और जल को ज़मीन पर आराम से अर्पित कर दें। अब आप एक सुंदर फूलों वाली चौकी तैयार करें। अब उस चौकी पर भगवान विष्णु की प्रतिमा को रख दें। प्रतिमा के पास में एक कलश भी रख दें। अब आप भगवान विष्णु की पूजा शुरू करें। सबसे पहले भगवान विष्णु की मूर्ति को गंगा या फिर पंचामृत से स्नान कराएं। अब भगवान विष्णु के आगे फल और फूल अर्पित करें। शुद्ध गाय के घी की जोत जलाएं, धूपबत्ती भी ज़रूर से लगाएं। अब आपको प्रतिमा के सामने स्थान ग्रहण करके भगवान विष्णु के 108 मंत्रों का जाप करना है। जाप पूरा होने के पश्चात आपको विष्णु कवच या फिर विष्णु पुराण का पाठ करना है। इस व्रत में पद्मिनी एकादशी की कथा पढ़ना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए विष्णु पुराण का पाठ करने के बाद में पद्मिनी एकादशी व्रत कथा जरूर से पढ़नी चाहिए। व्रत कथा पढ़े बिना व्रत पूरा नहीं किया जा सकता। ये व्रत कथा आपको इस वीडियो में भी सुनने को मिल जाएगी, तो आप ध्यान से सुन लीजिएगा। कथा के पश्चात आपको सभी लोगों में प्रसाद बांटना और ये जो प्रसाद है वो फलों को मिठाई के रूप में भगवान के आगे जो रखा गया है उसी को ही आपको बांटना चाहिए। पूरे दिन व्रत करने के पश्चात रात के समय कीर्तन रखें या फिर विष्णु भगवान का नाम लेकर के जागरण कराएं। भगवान विष्णु को दिन के प्रत्येक पहर के अनुसार चीज़ें अर्पित करें, जैसे कि प्रथम पहर में फल अर्पित करें, दूसरे पहर में नारियल, तीसरे पहर में सूखे मेवे और चौथे पहर में पान सुपारी भी आप ज़रूर से चढ़ाएं। अगर अगले दिन की सुबह भगवान विष्णु की आरती गाकर इसके बाद ब्राह्मणों को भोजन कराएं और व्रत पारण शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। भगवान विष्णु प्रसन्न होंगे और आपका व्रत संपूर्ण होगा। आप जान लेते हैं पद्मिनी एकादशी व्रत का महत्व। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार पद्मिनी एकादशी क्योंकि 3 साल में एक बार अधिक मास में आती है, इसलिए भगवान विष्णु को प्रसन्न करने का ये मौका बहुत शुभ होता है। भगवान विष्णु को ये दिन अति प्रिय होता है, इसलिए इस व्रत का महत्व भी अधिक हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति पद्मिनी एकादशी व्रत विधि के अनुसार करता है तो उस पर भगवान विष्णु की कृपा होती है और उसे मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। इस व्रत को करने से मनुष्य के बुरे कर्म खत्म हो जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। पद्मिनी एकादशी का व्रत करने से मनुष्य को यश, कीर्ति, धन, विद्या, सफलता और दिमाग प्राप्त होता है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु के प्रत्येक भक्त को ये व्रत अवश्य ही करना चाहिए। यदि संभव हो तो पद्मिनी एकादशी व्रत के दिन आपको गंगा नदी के घाट पर दीप भी अवश्य जलाना चाहिए। आइए अब जान लेते हैं कि पद्मिनी एकादशी पर क्या करें और क्या नहीं। पद्मिनी एकादशी व्रत पर शाम के समय आपको तुलसी के आगे एक घी का दीपक ज़रूर से जलाना चाहिए और भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप ज़रूर से करना चाहिए। तुलसी भगवान विष्णु की प्रिय मानी जाती है, इसलिए इसका लाभ भी ज़रूर से मिलता है। पद्मिनी एकादशी के दिन आपको दान भी करना चाहिए। व्रत रखने के पश्चात गरीब लोगों को भोजन कराएं और उनका पसंदीदा भोजन पूछ करके उन्हें खिलाएं। साथ ही आप वस्त्र भी दान कर सकते हैं। दान आप अपनी क्षमता के अनुसार ही करें। इस दिन आपको तुलसी डाल करके खीर बनानी चाहिए और भगवान विष्णु को इसका भोग लगाना चाहिए। तुलसी वाली खीर से भगवान विष्णु आपके जीवन में सुख समृद्धि लाते हैं। पद्मिनी एकादशी के दिन आपको पीपल के वृक्ष की पूजा भी ज़रूर से करनी चाहिए। पीपल के वृक्ष में भगवान विष्णु का वास माना जाता है, इसलिए इस दिन इस पेड़ की पूजा करने से आपको विशेष फल प्राप्त होते हैं। पद्मिनी एकादशी के अगले दिन ब्राह्मणों को भोजन ज़रूर से कराएं। इसके पश्चात ही आप अपना व्रत खोलें। इससे पहले ब्राह्मणों को भोजन कराएं। आपको ध्यान रखना है कि आप पांच या फिर सात ब्राह्मणों को भोजन इस व्रत में करा सकते हैं। अब जान लेते हैं कि क्या नहीं करना है इस दिन। पद्मिनी एकादशी के दिन किसी भी प्रकार का मांस, मदिरा या फिर तामसिक भोजन जैसे कि लहसुन, प्याज, लाल मिर्च, तेज मसाले, इनका प्रयोग नहीं करना है। इस व्रत में किसी भी प्रकार का अन्न ग्रहण ना करें और ना ही जल पिएं। लेकिन यदि आप निर्जला व्रत नहीं रख सकते तो जल ग्रहण कर सकते हैं और एक समय फलहार भी कर सकते हैं। किसी के लिए गलत विचार या फिर गलत भावना अपने मन में ना रखें। सबके लिए दया अपने मन में रखें, अपने विचारों को शुद्ध रखें और अपने व्रत पर पूरा ध्यान दें। अपने मन को इधर-उधर भटकने ना दें। इस दिन या इससे पहले वाले दिन ब्रह्मचर्य को ना तोड़ें। ब्रह्मचर्य का पालन करना इस व्रत के पहले वाले दिन से ही ज़रूरी होता है। इसलिए अगर आप व्रत कर रहे हैं तो इन बातों का ध्यान आप ज़रूर से रखें। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार अपने अंदर ना रखें। व्रत करते समय इन सभी को त्याग दें। कोई कुछ भी कहे उसके लिए भी अपने मन में कुछ भी ना रखें। अपना मन और दिमाग दोनों ही चीज़ों को शांत रखें। पद्मिनी एकादशी व्रत कथा जानना भी बेहद ज़रूरी है, क्योंकि इसको सुने बिना व्रत संपूर्ण नहीं माना जाता। हिंदू मान्यताओं के अनुसार पद्मिनी एकादशी व्रत का महत्व और कथा भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को सुनाई थी। इस कथा के अनुसार त्रेता युग में एक राजा कृतवीर्य हुआ करते थे। राजा कृतवीर्य बहुत महान और पराक्रमी थे, लेकिन उनको विवाह के काफ़ी वर्षों बाद भी कोई संतान प्राप्त नहीं हुई थी। राजा कृतवीर्य ने संतान प्राप्ति के लिए बहुत अधिक विवाह किए, परंतु इसका भी उन्हें कोई फायदा नहीं हुआ। राजा का राज्य बहुत विशाल था, इसलिए राजा इस चिंता में डूबे रहते थे कि उनके बाद में उनके राज्य को कौन देखेगा, राज्य की प्रजा का कौन देखभाल करेगा। इसी चिंता में राजा ने अनेक बार दान, हवन, पूजा ये सब कुछ कराया, लेकिन इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ। अब राजा कृतवीर्य अपना सब कुछ मंत्रियों के भरोसे छोड़ करके अपनी सबसे प्रिय रानी पद्मिनी के साथ में कठोर तपस्या पर चल दिए। बहुत अधिक वर्षों तक तपस्या करने के पश्चात भी उनको कोई फल प्राप्त नहीं हुआ। सौभाग्य से एक दिन रानी पद्मिनी की मुलाकात सती अनुसुईया से हुई। तब रानी पद्मिनी ने उन्हें अपनी सारी व्यथा सुनाई। अब सती अनुसुईया ने रानी पद्मिनी को अधिक मास में पड़ने वाले व्रत के बारे में बताया। सती अनुसुईया द्वारा बताई गई विधि के अनुसार रानी पद्मिनी ने ये व्रत को किया। उनके व्रत को पूर्ण होते ही भगवान विष्णु उनके सामने प्रकट हुए और उनसे उनकी इच्छा पूछी। अब रानी पद्मिनी ने कहा कि उन्हें एक सर्वगुण संपन्न पुत्र चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रभु, मुझे ऐसा पुत्र दीजिए जो रूप, बल और गुणों में सबसे आगे हो, उसे सभी लोकों में भगवान को छोड़ करके कोई भी हरा ना सके। भगवान विष्णु ने उनकी इच्छा पूरी की और उनको वैसा ही पुत्र प्राप्त हुआ जिसका नाम कृतवीर्य अर्जुन रखा गया। तो ये कथा इसी प्रकार है। इस कथा को ज़रूर से सुनना चाहिए। जो भी लोग पद्मिनी एकादशी का व्रत करते हैं उनको व्रत के समय इस कथा को ज़रूर से सुनना चाहिए, क्योंकि कथा के बिना व्रत संपूर्ण नहीं माना जाता है। अब जान लेते हैं पद्मिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए 10 उपाय कौन से हैं जिनको ज़रूर से कर लेना चाहिए। पद्मिनी एकादशी जगत के पालनहार भगवान विष्णु जी को बेहद प्रिय है और शास्त्रों में कहा भी गया है कि जो व्यक्ति पद्मिनी एकादशी का व्रत सच्चे मन से करता है उसे विष्णु लोक की प्राप्ति होती है। तो चलिए सबसे पहला उपाय जान लेते हैं जो कि आप इस दिन कर सकते हैं। पद्मिनी एकादशी पर शाम के समय तुलसी के आगे घी का दीपक जला करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करते हुए आप तुलसी की 11 बार परिक्रमा करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आपको आशीर्वाद प्राप्त होगा। दूसरा उपाय, यदि आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है तो पद्मिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु के आगे घी का दीपक जला करके पूर्व दिशा की ओर मुख करके गीता के 11वें अध्याय का पाठ करें। तीसरा उपाय, सेहत से जुड़ी परेशानियों को दूर करने के लिए ऋतुफल को जगत के पालनहार को अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी जो ये समस्या है, जो सेहत से जुड़ी हुई परेशानी है, वो दूर हो जाएगी। चौथा उपाय, पद्मिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को सौंफ अर्पित करें। इस उपाय को करने से आपके व्यापार में तरक्की होगी। पांचवा उपाय, पद्मिनी एकादशी के दिन गरीब और असहाय लोगों को भोजन कराना चाहिए, साथ ही उन्हें दान दक्षिणा भी जरूर से देनी चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि का आगमन होगा। छठा उपाय, पद्मिनी एकादशी के दिन दूध से निर्मित खीर में तुलसी डाल करके भगवान विष्णु जी को चढ़ाएं। ये उपाय करके वैवाहिक जीवन जो है वो सुखद हो जाएगा। सातवां उपाय इस प्रकार है, पद्मिनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी के समक्ष नौ मुखी दीपक के साथ एक अखंड ज्योति जलाने से नौकरी में आ रही तमाम तरीके की दिक्कतें दूर हो जाती हैं। आठवां उपाय इस प्रकार है, धन की दिक्कत को दूर करने के लिए अधिक मास में पड़ने वाली पद्मिनी एकादशी के दिन विष्णु जी का केसर घुले हुए दूध से अभिषेक करना चाहिए। नौवां उपाय, एकादशी के दिन ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देने से मनोकामना पूर्ण होती है, इसलिए पद्मिनी एकादशी के दिन अपनी इच्छा पूर्ति के लिए ब्राह्मणों को दान दक्षिणा जरूर से दें। दसवां और आखिरी उपाय जान लेते हैं। शास्त्रों के अनुसार पीपल के वृक्ष में विष्णु जी का वास माना गया है, इसलिए पद्मिनी एकादशी के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा आपको अवश्य करनी चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्ण।